हेलो स्टुडेंट्स आज आपना देख देयां ग्रमेटिकल रेंज एन एक कुरेसी कि किद्दा सि अपने स्कोर ग्रमेटिकल रेंज एकुरेसी वेच जडे हैं भूस्ट कर सकते हैं ठीक है जो में तुसी सारा नहीं देख्या होगा जे तुसी बैंड डेस्क्रिप्टर से बहुत त्या नाल पड़ेया तो ओधा जड़ा सेमन बैंड स्कोर वालो कॉलम होंदा है तुसी जे वराइटी ओफ कॉंप्लेक्स स्ट्रक्चर से यूज कर दे हो ठीक है ना तो अनुज आज बेची के लिए पर जड़ा फोकस करांगे और करांगे पार्टिसिप्ल क्लॉजस दे कि कितना पार्टिसिप्ल क्लॉजस हो उन्ना नू यूज करके सी अपने जड़ी सेंटेंसे सांनों कॉंप्लेक्स बना सकते हैं कॉंसाइस बना सकते हैं ठीक है पार्टिसिप्ल क्ल मतलब वर्ब देन मगर जो दो एडी लगया नहीं तो ती पार्टिसिपल फॉर्म हों दिया जेमें के ड्रिंकिंग अ कप अफफ टी जैक रीड मॉनिंग पेपर ठीक्टे कि ओ कप आफ टी मतलब टी वी पी रहा सी था ना निउस पेपर भी पड़ चैने मतलब के के जड़ा टाइम कम आए ओ एक वो टाइम थी हो रहा सी थीक है न उसतों बाद पास्ट पार्टिसिपल वर्ब थी थर्ड फॉर्म यूज किती जान दी है तो देनल संटेंस नो जोड़ा है जान दा जमें प्रेजेंटेट बाई आयल्स राइटिंग बूस्टर दी वीडियो इस अबाउट पार्टिसिपल क्लॉस्टर द्वारा एक ही है पार्टिसिपल क्लॉस्टर बारे है मतलब एवी एको टाइम दी गल कर रहे है कि एको टाइम ते जड़ी वीडियो किती गही है प्रेजेंटेट एक ही दे बारे है पार्टिसिपल क्लॉस्टर बारे है उस तो बाद हेविंग पर्स वर्ब थी थर्ड फॉर्म मतलब पर्फेक्ट पार्टिसिपल ओ दो लोग आया मैं जड़ोसी यह सब्सक्राइब के एक एक्शन दूजी एक्शन तो पहला होया जिमें हविंग स्टडीड एट युनिवर्स्टी आई वाटा जॉब ठीक है मैं पहला युनिवर्स्टी चे स्टडी किती बाद विच मैंनो जॉब मिली इन्हों अपा प्रोसेस चार्ट वे चीज़ा जड़ी आसी देखनी है कि वह सेम अ तब बनेंगा अदर्वाइस डिड़ाएगा पार्टिसिपल क्लॉस नाल कॉंप्लेक्स संटेंस नहीं बनेंगा ओके स्टुडेंट्स तो होन अपा देखे दें कि दो एक्जिस्टिंग क्लॉस तो असी पार्टिसिपल क्लॉस किद्दा बनाना ठीक है बहुत प्या अनल देखनी जुरूरता स्टेप वाइस स्टेप तो संगा तो अनुह है बहुत ही इजी लगेगा तो अनुह ठीक है आफ्टर वाचिंग दिस वीडियो जेवें साब्तों पहलना सी दोनों सेंटेंस रेचे दिखांगे कि कोई कुई कॉंजेक्शन दित्ता होया तासी ओं नों रिमूव गरदांगे थीक है जी नहीं दित्ता होया ता असी step number two ते continue करांगे मतलब सानW फिर जी दित्ता ही नं होया connection ता फिर कोई जरूरत नहीं है अधर्वाइस जी दित्ता होया तासी औनू往 रिमूव करदांगे ठीक है फिर second step चासी देखांगे कि are the subjects the same कि की जड़े दोनों clauses दित्ते हो या साननों उनना वेचे subject सेम नहीं ज़े सेम है ता असी first subject नो remove करके ठीक है पार्टिसिपल क्लॉस बना मांगे तो न मैं दसुँगा कि दम राना ज़े दोनों subject सेम नहीं है कि ता sorry to say कि असी फिर उते पार्टिसिपल क्लॉस आ जड़ा हो नहीं यूज कर सकते ठीक है फिर तीज़ा sentence जड़ा सी तीज़ा step जड़ा जड़ा ओकी है कैसी देखांगे is the verb के ज़े वर्ब active है तो सेम टाइम ते हो रही है मतलब दोनों चीज़ां सेम टाइम ते हो रही है फिर उसी ing प्रेजन पार्टिसिपल यूज करांगे जड़ी सड़ी पहली वर्ब है उप पैसिव है पैसिव सेंडेंस ता समझ देऊ ना जवें जीरे विच अब्जेक्ट अगे लग गया होंदा है is ठीक है करेंद लगाके जबाज वर्ब गाके जबाज वर्ब लगा के वर्ब गाए युँट्सेंटेंस दितहों ऐसा संधनी पहला व पैसिव चाहँ ता असी उत्तीव वर्ब bn कं चाहा ता आसी ओते वर्ब दीशिंव प्रॉल हो रहा है, and kindly note that, कि असी जदो, don't forget to remove auxiliary, we form the verb, ठीक है, जदो असी existing clauses तो participle clauses बना मांगे, तासी हो थे जडी बी वर्ब होएगी, ओनों भी remove करेंगे, बी वर्ब केडी-केडी form चोह साकते है, जमें is, ठीक है, am, are, ठीक है, was, word, has, have, जए ए दित्ती होए, तासी ए भी remove करांगे, क्योंके ए बी दी ही other forms हा, ठीक है न, ता इसी इननों भी remove करांगे, for example, जमें साथी को ला आई के sentence दितता होया, जमें मैं तो न पहले हैं कि, सब तो पहला step किया सी देखांगे, कि is there a conjunction, yes, we have a conjunction here, and, okay, we will remove it, ठीक है, yes, remove the conjunction, remove करत are the subjects the same, थोणा पाद देखना के जड़े subject हो same, he and he, he was running to the bus stop and he tripped over, मतलब subject भी same, ठीक है, yes, remove the first subject, मतलब first subject हो, जड़ा उन्हों remove करतांगे, उस तो बाद third step किया, किसी देखांगे, कि जड़ा पहला clause हो, active हा ते same time ते हो रहा है, yes, पहला clause हो, was running, मतलब के, past continue use किता हो, तो बे active हा, तेरा मतलब सी, we थे ing वाली verb जड़ी हो, use करांगे, उस तो बाद इसी देखांगे, कि don't forget to remove auxiliary b form the verb, होने थे b form के डिये मैं तो पहले दसा है, कि is, m, r, was, were, has, have, ते थे was हा मतलब सी, एन्हों भी remove करतांगे, ठीक है, उस तो बाद जड़ा है का, असी की करांग वर्ब दी ing फार्म नाले नू बना दागे, जैमें, एकी बन जूगा फिर, running to the bus stop, he tripped over, tripped over मतलब बुंदा, slip हो जाना, ठीक है न, ता ए सादा sentence की बन गया, running to the bus stop, he tripped over, मतलब ए होन की बन गया सादा, participle clause नानू, complex sentence बन गया, easy एना students के, पहला आसी देखांगे, कि कोई भी जै conjunction देता हो, ऐसी उनू remove करांगे, फिर आसी देखांगे की subject सेम हा, दोना चे subject सेम सी, ता आसी पहला subject हा, जड़ा उनू remove कर दागे, ठीक है, उस तो बाद आसी देखांगे, की verb active हा, जै active हा ता verb दी ing form नाल बनावांगे, ज तो एदे तो एदा सी देखांगे हो, पार्टिसेपल क्लॉस बना सकते हैं, होना आप अगे भी देख नहीं है, चलो होना आप दूसरी एक्जांपल देखेंगे, जिवे साधी कोला sentence हा, कोई sat at home and waited for the rain to stop, तो होना सी देखांगे सब तो पहला के लिए वेच की conjunction है, यस, and है तो ही दो रिमूब कर देखांगे, ठीक है, उस तो बाद असी देखांगे, are the subjects the same, तो देखांगे एठे वी, and एठे वी दो सी देखांगे, and तो बाद, and वो यह वेटर फोर दी रीन to stop, मतलब जिवे साधे वी, वी ही आएगा, ठीक है, एदा मतलब साधा subject भी सेम है, एक्टिव फॉर्म यूजगी तो यह मतलब एक्टिव फॉर्म एदा मतलब एदे वी जड़ा सेंटेंस है जड़ा पार्टिसेपल क्लोज हो आई एंज नाली बनेगा जब यहां सैट आए तासी यहनु कादे चे बदल दांगे सिटिंग ठीक है सिटिंग एट होम ठीक है वर दी रेन तो स्टोप जोदो एदना होईगा किसी दूसरा subject assume कर दें कि पहले क्योंकि end तो बाद तो ही subject आएगा तो असी जोदो पहला subject कर रहे है था एक subject दी लोड़ता है कि यह सानु ठीक है पूरे sentence नो बना होना वासते तो असी जड़ा हो assume किता होया subject हो as it is होते ही लिख दिनने है ठीक है I hope कि अनु easily समझाया होईगा कि इनु बना होना किन्ना easy है ठीक है ना मतलब एक simple जेड़े दो existing clause असा उनना तो एक पूल जड़ी है गिया वह है गिया आवाली the movie was directed by Amir Khan and it was good तब पहला ओही पहले स्टेप ते जानने सी कि is there a conjunction yes there is कि and conjunction आसी नो remove कर दांगे ठीक है उस तो बाद दिखांगे are the subjects the same तासी देख रहे हैं कि the movie and it मतलब इत भी ता मुवी बास ते यूज किता हो दा एदा मतलब है जेड़े subject है ओवी same है इने ठीक है ता जीदे फिर अग्यसी following procedure नो follow कर दे की करांगे पहला जेड़ा subject होनों की कर दांगे इसी remove कर दांगे ठीक है is the verb होन एथे देखो कि आ जेड़ा was directed by was directed by मतलब passive form तासी एथे की करांगे verb the third form यूज करांगे जदो इसी इनों participle clause गेच टर्न करांगे ठीक है ता आसी उद्धा ही लिख देए या verb the third form ना उज हो असी आयंची ना शुरू किता असी ओने सीजेड़ा है गा verb the third form ना शुरू करांगे ठीक है ता आसी जिवें के note देता हो आसी आसी असी auxiliary वर बज़ जो एक clause ना सी दूज्ये clause तो लगा नवस तो कॉमा यूज करने देविचे ठीक है होने इतनी यूज करांगे अपर इत दी जागा तो जेड़ा main subject सी ओ यूज करांगे ता इट कीनू रैफर कर रहे है ठीक है मतलब सेरा subject असाड़ हो अंकिलियर हो जेगा ठीक है I hope तो अनूँ ए समझाया होएगा कि जे पैसिव दितता होया तासी पास्ट पार्टिसेपल ना किद्दा बनाना ओके जड़ा साथे को next जड़ी example है ओ है गिया है कि I passed mains exam then I got a job जेड़ा then conjunction देता होया और उसी remove करदांगी फिर इसी देखांगे एक आती subject सेम तसी देखांगे एथे भी आई देता होया एथे भी आई देता होया मतलब सब्जेक्ट सेम है इसलिए पहला जेड़ा subject अउन की करदांगे remove करदांगे तो उस तो बात जेखांगे को कोई B form देती होया एक्जिलरी दी नहीं देती होया ता मतलब सब्जेक्ट सेम लोड नियागी remove करदांगे फिर इसी देखांगे is the verb होन एथे कि यह active है ते happening before the other action एक action दूसरी तो पहला हो रहा है तो जेड़ी आवाला sentence है एक्टिव चाह एदा मतलब बसी having plus third form ना जेड़ा हैगा परफेक्ट पार्टिसेपल यूज करके नों complex बना मागे जेवें आसी की लिखांगे having verb धी third form मतलब past means exam, I got a job तो मतलब एदना सी देड़ा हैगा हो perfect participle यूज करके अपना complex sentence बना मागे दो अलग अलग clauses तो ए जेड़ा sentence है इन्हों असी जेड़ा साथा process chart होंदा जेवे academics दी जेड़ी writing होंदिया ओधे विच टास्क वान विच प्रोसेस भी आंदागा देखे दिया ना तरसी ओधे विच दो step नों जेड़ा हैगा combine करके लिखन वेच ए sentence नो use कर सकते है ठीक है this will surely boost your score क्योंकि ए बहुत ही uncommon type of sentences हा बहुत कट students जेड़ी हैगे इन्हों यूज कर देया I hope तो आनू ए जेड़ी वीडियो हो समझाई होगी kindly ठीक है जे तुसी दो तिन बार देखोंगे ता I hope तो आनू चंगी तरह समझा आ जानगी and try to use them okay students ता एक चीज जेड़ी तुसी हमेशा जेड़ी है गिया हो आपने mind विच रखनी है ठीक है ना keep in mind कि ए जड़ा participle clause है एक कदो use किता है जड़ों जेड़ है गया two actions हा जेड़ी ठीक है ना वो एक की परसन द्वारा सेम परसन द्वारा किते जान बतल सब्जेक्ट सेम होव ओ दो use किते जान दिया जहां जदो एक cause दता होवे दूसरा effect दता होवे ओ दो use किते जान दिया थीक है जहां फिर जदो one thing जेड़ी है गे आऊ वह happened before another ठीक है one thing happened before another जदो एक चीज दूसरी तो पहला हो दे कि Performed आधना हुधा उधाव दो यूजगी तरहु छेडा है तुसी यह पर्टीसिपल क्लॉज है यूज़ कर सकते हैं I hope कि तुसी ये दी प्रेक्टेस करोंगे ठीक है Practice जुरूर कर लिए क्योंकि देखो एह एदवाने sentence सा आज़ी जैट आज़ी प्ररेक्टेस नहीं करोंगे तोसी यूज नहीं कर पाऊंगे अपने फाइनल एक्जाम विच तो ये फाइनल एक्जाम वेच यूज नहीं पाऊंगे तो फिर नॉलेज दा कोई फाइदा नी जे तुसी नो अपनी परफॉर्मेंस विच नहीं शो कर सकते then we do not have any use of that knowledge तो kindly practice it and I hope कि तो अनू ये चंगी तरह सामज लगया होगा and kindly जे तो नू ए वीडियो पसांद आगी ता subscribe कर लेओ अपने चैलन लू like कर देओ and share भी कर देओ ठीके फिर अपपा अग्गे देड़ी है गया more uncommon sentence formations और जिनिये तो डिवासते लेके आवाँगे thank you